नमस्कार प्रिये विध्यार्थियों, आज हम आपका नवीन अध्याय पांचवा अध्याय प्रारम कर रहे हैं, शीर्षक है चिठ्धियों की अनूठी दुनिया, शीर्षक से ही हमें पता लग रहा है कि हम आज चिठ्धियों के बारे में पढ़ेंगे, बिल्कुँ सही जान और आप जान इंब प्रारम करेंगे, यहाον आपका रहे हैं रहे हैं, और आप सभी को पता है, चिठ्धियों के माध्यम से बारे में प्राप्त होती है, तो आई आए प्राररम करते हैं, पिटा, पत्रों की दुनिया भी अजीवों करीब है आर इसकी उपयोगिता हमेशा से बनी रही है पत्र जो काम कर सकते हैं वे संचार का आधुनिक तमसाधन नहीं कर सकता पत्र जैसा संतोष फोन या SMS का संदेश कहां दे सकता है पत्र एक नया सिलसला शुरू करते हैं और राजनिती साहित्य तथा कला के शेत्रों में तमाम विबाद और नई गटनाओं की उपर केंद्रित है और माना सभिता के विकास में पत्रों ने अनूटी भूमिका निभाई है पिटा उपर जो अको ये दिया गया है ये सब पत्रों के महतु को इंगित करता है कि जो पत्र है उनकी उप्योगिता ऐसा नहीं है कि पहले थी और आज नहीं है इनकी उप्योग से जानते हैं, देखे, पत्र को उर्दू में क्या कहते हैं, खत, संस्कृत में पत्र, कंडड में कागत, तेलगु में उत्रम, जाबू और लेग, तमिल में कडित कहा जाता है, तो ये पत्रों के विविद नाम अलग-अलग भाशाओं में हैं, ये बताने को परियाब्त है कि जाए कोई भी भाशावाशी हो, सभी के जीवन ने पत्र का विशेश महत्व है, पत्र यादों को सहेज कर रखते हैं, मतला पत्र हमें अपनी यादों के जरोके में ले जाते हैं, हमारी यादों से जुड़े होते हैं, इसमें किसी को कोई संदेह नहीं है, हर एक की अपनी पत्र लेखन कला और हर एक के पत्रों का अपना धायरा. दुनिया बर में रोज करोडों पत्र एक दुसरे को तलाश थे, तमाम ठिकानों तक पहुँचते हैं. भारत में भी रोज साड़े चार करोड चिठियां डाक में डाली जाती है, जो ये साबित करती हैं की पत्र कितनी एहमियत रखते हैं. बेटर ये संख्या ही आपको समझने में परियाप्थ हो जाएगा की पत्र अपने आप में कितने महत्व पूंढ है. की साड़े चार करोड पत्र जो हैं, वो डाक में डाले जाते हैं. तो ये पत्रों के महतु को ही इंगित करता है, ये पत्र कितने महतुपून है पंडी चवाला नेरुने सन 1913 में सही कहा था, हजारों सालों तक संचार का साधन केवल हर कारे हर कारे या फिर जो कहें कि संदेश वाहक होते थे या फिर तेज घोड़े रहे हैं, उसके बाद पहिये आए, पर रेलवे और तार से भारी बदलावाया तार ने रेलों से भी तेज गति से समवात पहुचाने का सिलसला शुरू किया आप टैलेफोन, वायरलेस और आगे रडार दुनिया बदल रहा है ये सब चीजें आपके सामने ही प्रत्यक्ष हैं कि किस प्रकार से आज भी आप अपने मॉबाइल फोन से वाटसप मैसेज करते हैं और भी मैसेज करते हैं, इन्स्टाग्राम, फीस्बूक, ये सब क्या हैं ये सब एक दूसरे तक हमारी संदेश प्रिशन के साधन है तो कहने का मतलब दुनिया बड़ी तेजी से बदल रही है पिछले शताबदी में पत्र लेखन ने एक कला का रोप लिया डाप्य वस्था में के सुधार के साथ पत्रों को सही दिशा देने के लिए विशेश प्रियास के गए देखिए पत्र लेखन अपने आप में बड़ा एक कला है जैसे आपनी बंद लिखते हैं, नाटक लिखते हैं, कहाने लिखते हैं ऐसे ही पत्र लिखना भी एक कला है और अगर कला ना हो तो ऐसा हुई निसकता कि किसी का पत्र बहुत प्रभावशाली होता है, दुसरों पर असर ढालता है और किसी का लिखा किसी का कोई ऐसा नी डालता तो कहनेकार्थ यह हैं कि लिखते सबी हैं लेकिन कुछ लोग इस पत्र लेखन का विशेवी शामिल किया गया है। भारत ही नहीं दुनिया के कई देशों में प्रयास चले। और विशुडाक संग ने अपनी ओर से काफी प्रयास किये। विशुडाक संग की ओर से 16 वर्ष से कम आयुवर्द के बच्चों के लिए पत्र लेखन प्रतियों गि पर देहाती दुनिया आज भी चिठ्थियों से चल रही है, फैक्स, इमेल, टेलेफोन तथा मोबाइल ने चिठ्थियों को तेजी से रोका है, पर व्यापारिक टाग की संख्या लगातार बढ़ रही है, तो कहने का मतलब यह है कि पत्र लेखन एक कला है और इसको प्रत्साहिद करने के लिए विविद इस्तरों पर प्रयास की जा रहे हैं, और इनी प्रयासों का नतीजा है कि स्कुली पाठिक्रम में भी अब पत्र लिखन को शामील किया गया है, आप लोग भी पत्र लिखते हैं, सोची कुन सा पत्र लिखते हैं, बिल्कुल सही, कि अवकाश के लिए प्राचारी महोदे को जो प्रार्थना पत्र लिखते हैं, वह भी पत्र हैं बेटा। तो इस प्रकार से हम पत्रों के महत्रों को जान पाएं हैं, धन्यवाद।